नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel mission Gurukul में। मेरा नाम गौरव सिंह है, मैं आप सभी को हिस्ट्री पढ़ाऊंगा। दोस्तों, आपने इंट्रोडक्टरी वीडियोस देख लिए होंगे, तो जैसे उसमें हमने बात किया था हम प्रायोरिटी बेसिस पे पढ़ाएंगे। प्रायोरिटी बेसिस में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है जो है Indian renaissance socio religious reform movement से आए हैं, आप सभी देख लीजिएगा, नहीं देखा है तो। उसमें पंद्रह में से करीब चार से पाँच क्वेश्चन जो है इस सेक्शन से आए हैं, तो इस सेक्शन को हम सबसे पहले ख़त्म करेंगे। हमने बोला था सिलेबस काफ़ी वास्ट है, UPSC EPFO एग्जाम में काफ़ी इधर उधर से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है इस सेक्शन में, तो मैंने इसमें जो है कई बुक्स से जो है क्रक्स निकाला है, आप सभी देख सकते हैं। एस के पांडे, सुमित सरकार, स्पेक्ट्रम, एन सी ई आर टी और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन जो है इसको सबको इसमें लाके आप सभी के सामने रखा हुआ है। कुछ चीज़ें मैं बताने की कोशिश करता हूँ कि आप सभी इसको ज़रूर करिएगा और नहीं करेंगे तो आप प्रॉब्लम झेलेंगे, क्योंकि सबसे पहली चीज़ क्या है कि नोट्स बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपकी नोट्स आपकी होती है और उससे सबसे अच्छा रिवीजन होता है, इसलिए मैं जब भी कुछ भी पढ़ाऊँगा तो कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठें, उसको लिखिए। हम पीडीएफ आपको प्रोवाइड ज़रूर करेंगे, लेकिन लास्ट में आपकी खुद की नोट्स काम आएगी। दूसरी चीज़, इसको रट्टा ना मारें, इसको दो चार बार पाँच छः बार इसको जब रिवाइज करिएगा आप एक दो दिन में, तो ये चीज़ें जो है आपके मेमोराइज हो जाएगी, दिमाग में आ जाएगी। चार ऑप्शन आते हैं यार, चार ऑप्शन आएंगे तो उसमें आपको देख के पैटर्न पहचानना है, ना कि आपको एक क्वेश्चन लिख दिया जाएगा और उसको आपको रट कर उसका आंसर देना है। उसके बाद जो है इसमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं, क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस नहीं सॉल्व करिएगा तो आप बहुत सी चीज़ें पढ़ के भी गलती कर दीजिएगा। क्वेश्चन का मतलब होता है क्वेश्चन नहीं सॉल्व किया तो आप समझ लीजिए जैसे कि आत्मा के बिना शरीर, ठीक है। उसके बाद इसमें जो है हाईलाइट कर दिया गया है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट जो किया गया है, आप उसको जब भी देखिए तो आपके कान खड़े हो जाने चाहिए कि हाँ इसके आने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करते हैं इंडियन सोसाइटी से कि उस टाइम पे इंडियन सोसाइटी की स्थिति क्या थी। तो इंडियन सोसाइटी काफ़ी ज़्यादा रिजिड थी, इर्रेशनैलिटी बहुत ज़्यादा थी। आप समझ सकते हैं कि समुद्र के रास्ते बाहर जाने पर भी इंडिया में सोशल बायकॉट कर दिया जाता था, सामाजिक बहिष्कार कर दिया जाता था, तो कितनी रिजिड सोसाइटी थी। उसके बाद जो है रिलीजन के दो फॉर्म होते हैं, एक एक्सटर्नल फॉर्म होता है, एक इंटरनल फॉर्म। एक्सटर्नल फॉर्म में जो होता है कर्मकांड जो है हावी रहता है, इंटरनल फॉर्म में मॉरल्स और एथिक्स जो है हावी होता है। तो उस टाइम पे रिलीजन के एक्सटर्नल फॉर्म पे ज़्यादा फोर्स किया जाता था, ज़्यादा फोकस किया जाता था। इंटरनल फॉर्म जो है उसको उपेक्षा की जाती थी, इग्नोर किया जाता था। यही कारण था कि बहुत से प्रैक्टिसेज जो थी, डेरोगेटरी प्रैक्टिसेज जो है वुमेन्स के अगेंस्ट चलती थी।
और caste untouchability, seclusion of women, जैसा पहले बताया, स्लेवरी, आइडोलेट्री, फैटलिज्म, ये सब कुछ उस टाइम पे मौजूद था जो कि भारत के समाज को आगे बढ़ने से रोकता था। ठीक है, तो ऐसा सिचुएशन थी, कुछ ना कुछ चेंज हुआ जिस जिसके कारण स्टेटस को टूटा, यथास्थिति मतलब जो है टूटी। क्या कारण थे? सबसे पहले वेस्ट का जो है प्रभाव मॉडर्न इंडिया पे, वेस्ट का प्रभाव मतलब आप समझ सकते हैं कि जो है रेशनलिज्म आया एजुकेशन के साथ, इंग्लिश इंग्लिश एजुकेशन के साथ रेशनलिज्म आया, तर्क तर्क विद्या आई, अपने के यहाँ जो प्रैक्टिसेस चल रहे हैं उसके बारे में इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ कि ये सही है कि नहीं। जैसे सती प्रथा में वुमेन को जला दे रहे हैं कि भाई क्यों जला दे रहे हैं, क्या ये सही है क्या गलत है, मानवाधिकार जैसी टाइप की चीज़ें उस टाइम पे पनपना शुरू हो गई थी। दूसरा यूरोपियन ने इन्फ्लुएंस किया था, देखिए वेस्टर्न एजुकेशन से तो इन्फ्लुएंस किया ही था, दूसरा इन्फ्लुएंस जो है उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन ला के एक उसमें सुधार करने की कोशिश की, रेगुलेशंस भी लाए थे जो कि मैं आपको बाद में बताऊंगा। ठीक है, तीसरा चीज़ है विलियम जोन्स, चार्ल्स विल्किंस और विल्सन जैसे लोगों के द्वारा जो है काफ़ी काम किया गया। उन्होंने इंडिया की जो है हिस्ट्री को एक्सप्लोर करना शुरू किया, भारत के समाज को गौरवान्वित करना शुरू किया। उसके पहले क्या है, क्रिश्चियन मिशनरीज जो है काफ़ी डेरोगेटरी रिमार्क्स जो है इंडियन सोसाइटी, हिंदू कल्चर को देते थे। तो इससे उनको अनुभव हुआ कि नहीं, अपने पास भी एक सभ्यता थी जो कि ब्रिटिशर्स और मेसोपोटामिया जैसे सभ्यता के पनपने से पहले ही काफ़ी ज़्यादा मैच्योरिटी पे पहुंच चुकी थी। ठीक है, ये उनके अंदर आत्मगौरव जैसी चीज़ें जो है बढ़ाया। उसके बाद जो वेस्टर्न एजुकेशन के कारण एक मिडिल क्लास जो है आया। मिडिल क्लास जो कि देखिए उस टाइम पे एजुकेशन तो आ गई थी लेकिन जॉब उसके बराबर नहीं थी, तो कुछ लोग क्या करें, जर्नलिज्म स्टार्ट कर दिया, कुछ लोग जो है डॉक्टर बन गए, कुछ लोग ब्रिटिशर्स के असली नेचर के बारे में एनालिसिस करना शुरू शुरू किए, जैसे दादा भाई नौरोजी लो, लोग कि एक्सप्लॉयटेशन कैसे हो रहा है। उसके बाद वो समाज में जो है चीज़ों को प्रचार प्रसार भी करना शुरू किए कि रियलिटी से लोग उसके वाकिफ़ हों। तो वेस्टर्न एजुकेशन से जो मिडिल क्लास उपजे थे उनका रोल भी बहुत ज़्यादा था। उसके साथ साथ एक इसमें वर्ग था जो कि रिएक्शन, एक होता है एक्शन, एक्शन जो है ब्रिटिशर्स को जब प्रभाव पड़ा सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल स्फीयर में, और एक होता है रिएक्शन। रिएक्शन के कारण जो है जैसे कि क्रिश्चियन मिशनरीज जो है डेरोगेटरी रिमार्क कर रहे थे, तो उसमें एक तबका जो है समाज का उठा, कहा नहीं ऐसा हो नहीं सकता कि हमारे समाज जो है इतना बुरा है, ठीक है, उसमें कुछ कमियां जरूर हैं, उन कमियों को दूर करने के बाद जो है हम भी इनके लोगों के ऊपर या इनसे बराबर हो सकते हैं। इन्होंने जो है हिंदुइज्म पे काफ़ी ज़्यादा फोकस किया और उसको अंदर से रिफॉर्म लाने की कोशिश की। ब्रिटिशर्स हस्तक्षेप बिल्कुल भी नहीं चाहते थे, उसमें आर्य समाज का नाम जो है सबसे ऊपर आता है। तो इसका एक और कारण, एक और इसकी परिणति हुई, मतलब एक कॉन्सिक्वेंस हुआ। उसमें क्या हुआ कि इन्होंने हिंदू कल्चर को इतना ओवर ग्लोरीफाई कर दिया कि मिडिवल हिस्ट्री को जो है बाईपास कर दिया। उसमें जो है मुस्लिम्स की देन जो है उन्होंने इग्नोर कर दिया। यही कारण है आगे चलकर जो है कम्युनलिज्म को जन्म देता है। इसमें जो है आर्य समाज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम डिटेल में नीचे पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद मैंने राइट में कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करिएगा, इसके आंसर मैं दूंगा। ये काफ़ी हद तक जो लेफ्ट साइड में मैं जो थ्योरी बता रहा हूँ उससे लिंक्ड है किसी वे में, और नहीं भी लिंक्ड है तो आप खुद सर्च मारिएगा, सीखिएगा, इससे आपकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ जो है बढ़ेगी, ठीक है। क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ। Which section of the society was attracted most during socio religious reform movements? ठीक है, पुनर्जागरण काल के दौरान जो है सामाजिक आर्थिक सुधार आंदोलनों में कौन सा जो है सेक्शन सोसाइटी का सब प्रभावित हुआ था, ठीक है, मतलब आकर्षित हुआ था उसकी ओर। Intelligentsia, higher class in urban areas, poor masses, liberal princes of princely state. तो इसका आंसर आप लोग बताइएगा, मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद एक और क्वेश्चन है, which which of the following are correct regarding socio religious reform movements? It was influenced by western education, Hindu religious and historical symbol used by the leader for public mobilization, ठीक है, देखिएगा इसको ध्यान से। Socio religious reform movement in Muslim communities started late compare to Hindu religious reform movement. तो आप इसका आंसर देने की कोशिश करिएगा, पढ़िएगा, जो मैंने ये दिया हुआ है, मैंने जो बेसिक था आपको बता दिया है, कुछ आप भी मेहनत करिएगा और ये इसका आंसर आप लोग जब दे देंगे तो मैं आंसर की दूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब मूवमेंट्स में आते हैं। मूवमेंट्स में आते हैं, एक राजा राम मोहन राय जी आते हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया कौन है, तो उसका आंसर होगा राजा राम मोहन राय, मतलब फोर रनर ऑफ रेनेसांस, जिसको नवजागरण का अग्रदूत कहा जाता है हिंदी में। ये जब बचपन में ही थे तो उन्होंने आइडोल आइडोलिज्म के बारे में थोड़ा क्रिटिसाइज़ किया, तो इनके पिता जो है एक ब्राह्मण मतलब ऑर्थोडॉक्स व्यू पॉइंट के थे, इनको घर से निकाल दिया था, तो ये वहाँ से नेपाल चले गए थे। नेपाल चले गए थे, वहाँ से लौटे तो डिग्बी के अंदर ये एक दीवान के तौर पे काम किए। साथ ही साथ नेपाल जब गए थे तो बुद्धिज़्म सीखा, यहाँ आके पारसी, संस्कृत, पाली जितनी भी लैंग्वेज आप जानते हैं उन्होंने सब कुछ सीखा, ठीक है। और सबके विजनरी अप्रोच अपनाई और सबके प्रति इनका लिबरल भाव था। ऐसा नहीं है कि, कि हिंदुइज्म के प्रति ज़्यादा था, क्रिश्चियनिटी के प्रति ज़्यादा था। हाँ, रेशनलिटी ज़रूर थी, जो चीज़ रेशनल था उसको ही माना था। तो इन्होंने आइडियलिज्म को रिफ्यूट किया था, मैंने जो कि बताया, ये बचपन में ही रिफ्यूट कर दिए थे। उसके बाद इन्होंने तोहफत अल मुवाहिदीन जो है एक पर्सियन जो है लैंग्वेज में लिखा था, मैगजीन, उसमें जो है मोनोथीज्म को इन्होंने डिनाई किया था और काफ़ी हद तक इस्लाम से इन्फ्लुएंस हुए थे। इस्लाम में जानते ही हैं आप, जैसे हिंदुइज्म में पॉलीथीज्म होता है, लेकिन इन्होंने मोनोथीज्म को सपोर्ट किया। इस्लाम में क्या होता है, निराकार भगवान को माना जाता है। तो मिरात अल अखबार और ब्राह्मणिकल मैगजीन इनकी और रचनाएं थी, इसको भी याद रखिएगा, मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है, काफ़ी बार पूछा जाता है। इन्होंने आत्मीय सभा 1814 और वेदांता सोसाइटी 1816 में स्थापित किया था। वेदांता सोसाइटी इंडिया में जब स्थापित करने की बात आती है तो राजा राम मोहन राय टिक लगा दीजिएगा, ईयर भी थोड़ा सा देख लीजिएगा, आप लोगों के दिमाग में होना चाहिए कि इतने के आसपास जो है स्टैब्लिश हुआ था, एकदम रट्टा नहीं होना चाहिए। लेकिन एक चीज़ यहीं पे बता देता हूँ, वेदांता सोसाइटी जब बात की जाती है लंदन की या अमेरिका में, तो उसको विवेकानंद जी ने स्टैब्लिश किया, हमने नीचे लिखा हुआ है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, यहीं बताते चलता हूँ, क्लैरिटी होना बहुत ही ज़रूरी है। इन्होंने परसेप्ट ऑफ जीसस भी लिखा था, उसमें बेसिकली क्रिश्चियनिटी की जो अच्छे अच्छे टेन कमांडमेंट्स टाइप की चीज़ें थी उसके बारे में उन्होंने ढंग से बताया था। बस आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट है पब्लिश्ड परसेप्ट ऑफ जीसस, ठीक है। इनको राजा की उपाधि जो है मुगल एम्परर अकबर टू ने दिया था। अकबर टू के आप लोग जानते होंगे मुगल एम्परर थे, उनके बारे में डिटेल में नहीं बात करेंगे। राजा की उपाधि दिया था, ठीक है। राजा की उपाधि देने के बाद इनको जो है इंग्लैंड में विलियम फोर्थ के पास भेजा गया था। आप लोगों को पता हो तो बक्सर के युद्ध के बाद जो है यहाँ के मुगल किंग की जो एक लेवल था या उनका जो <clears throat> उनको एक पेंशनर के तौर पे बना दिया गया था। तो हो सकता है उनको पेंशन कम लगी हो और पेंशन के लिए ही बातचीत के करने के लिए उनको जो है विलियम फोर्थ के जो है कोर्ट में भेजा था, ठीक है। इन्होंने इंग्लिश एजुकेशन को प्रमोट किया राजा राम मोहन राय जी ने, ठीक है, इसको याद रखिएगा, इंग्लिश एजुकेशन को उन्होंने प्रमोट किया था। और ये सुधार समाज में चाहते थे। समाज में सुधार दो तरीके से लोग चाहते थे उस टाइम पे। एक था कि समाज में सुधार हम अपने अंदर से लाएं, इसमें ब्रिटिशर्स का कोई हस्तक्षेप नहीं हो, लेकिन ये चाहते थे कि जागरूकता तो फैले ही फैले, लेकिन ब्रिटिशर्स भी जो है एक उसको इम्प्लीमेंट, उसको कार्यान्वित करवा के जो है हमारी मदद करें। तो ये उस साइड वाले थे कि ब्रिटिशर्स भी साथ में उसको असिस्ट करें रूल रेगुलेशन बना के, ठीक है। और ये जानते थे कि जो ब्रिटिशर्स रूल है इंडिया से जल्दी जाने वाला नहीं है, इसलिए वो चाहते थे कि कंपनी के रूल इंडिया में सामाजिक आर्थिक दशा को सुधारे, और ये उसके साथ जो है कॉपरेशन करने को भी तैयार थे।
ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी काफ़ी हद तक एक फ्रीडम के लिए सोच रखते थे। नेपल्स की क्रांति जो इटली में हो रही थी वो जो फेल हो गई थी 1830 के आसपास, जो कि मैं आपको कभी वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ाऊंगा, ये काफ़ी उदास हुए थे। और स्पेनिश क्रांति जब ये सफल हो गई थी तो इन्होंने एक भोज दिया था, ठीक है। ये जब ब्रिस्टल गए थे, मतलब उसके बाद जो है इनकी डेथ हो गई थी 1833 में ब्रिस्टल में ही। आपसे पूछा जा सकता है कि राजा राम मोहन राय की डेथ कहाँ हुई थी, तो उसका आंसर होगा ब्रिस्टल जो है। इनका सबसे बड़ा योगदान क्या है? इनका सबसे बड़ा योगदान है सती प्रथा पे प्रतिबंध लगवाना। कैसे लगवाए थे इन्होंने? ब्रह्म समाज की सब, पहले ब्रह्म सभा करके 1828 में स्टैब्लिश किया था, जो कि आगे चल के ब्रह्म समाज बना। ये सती के अगेंस्ट काफ़ी ज़्यादा इन्होंने प्रचार प्रसार किया, लोगों में जागरूकता फैलाई। और इनकी प्रसिद्ध पत्रिका एक संवाद कौमुदी है, ये आप लोग लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। संवाद कौमुदी जो है उसमें इन्होंने सती प्रथा के अगेंस्ट काफ़ी कुछ लेख लिखे थे, ठीक है। ये जब ब्रह्म समाज में थे, उसके बाद जब ये ब्रिटेन चले गए तो इनकी एब्सेंस में जो है विद्या विद्याधर बागीश जो है इसके हेड बने, ठीक है। विद्याधर बागीश इसके हेड बने। लेकिन जब इनकी डेथ हो गई तो रविंद्रनाथ टैगोर जो है इनका पद ग्रहण किए थे, सॉरी देवेंद्र नाथ टैगोर इनका पद ग्रहण किए थे। आप लोग याद रखिएगा, विद्याधर बागीश की बात आती है तो वो उनकी एब्सेंस में ही बने थे। अगर क्वेश्चन आता है राजा राम मोहन राय के बाद जो है ब्रह्म समाज का हेड कौन था, तो उसका आंसर होगा देवेंद्र नाथ टैगोर, ना कि विद्याधर बागीश। उनकी एब्सेंस में कभी रेयर क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा तो आपको ये आंसर आना चाहिए, इसलिए मैंने मेंशन कर लिया है। देवेंद्र नाथ टैगोर को ही ज़्यादा ध्यान में रखिएगा। देवेंद्र नाथ टैगोर के बारे में दो तीन चीज़ें जान लीजिए। अट्ठारह में उन्होंने तत्वबोधिनी सभा जो है स्टैब्लिश किया था और इसके मेंबर जो थे अक्षय कुमार दत्त और ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे, ठीक है। उसके बाद देवेंद्रनाथ टैगोर जो है आचार्य की पदवी भी उनके पास थी, तो आचार्य की पदवी से जो है ब्रह्म समाज का हेड जो है केशव चंद्र सेन को बनाया। केशव चंद्र सेन जो है बहुत ही डायनेमिक आदमी थे। इन्होंने जो है ब्रह्म समाज के ब्रह्म समाज के जो वैल्यूज थे उसको काफ़ी ज़्यादा प्रोपागेट किया, सामाजिक सुधार पे काफ़ी ज़्यादा बल दिया। लेकिन ये चीज़ जो है देवेंद्रनाथ टैगोर को इतना ज़्यादा डायनेमिज्म पसंद नहीं आया, वो थोड़ा सा चाहते थे रिजिड वे में काम किया जाए, उनको पसंद नहीं आया तो आचार्य की पदवी से इन्होंने पद से इनको हटा दिया। जब इन्होंने पद से इनको हटा दिया तो 1865 में ब्रह्म समाज का जो है दो डिवीजन हुआ। क्वेश्चन पूछा जाएगा ब्रह्म समाज का डिवीजन कब हुआ, तो उसका आंसर होगा 1865 में। इसमें दो पार्ट में डिवाइड हुआ, एक आदि ब्रह्म समाज, एक ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया।
आदि ब्रह्म समाज किसका था? आदि मतलब जो होता है पहला, आदि मतलब पुराना, पुराना मतलब जो है देवेंद्र नाथ टैगोर का। और ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया किसका होगा? केशव चंद्र सेन का, जिसको नव ब्रह्म समाज, नियो ब्रह्म समाज भी बोलते हैं, ठीक है। फिर इन्होंने केशव चंद्र सेन ने चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट काफी ज्यादा कैंपेन चलाया था, ठीक है। इन्हीं के कारण जो है 1872 में ब्रह्म नेटिव एक्ट पास हुआ था। याद रखिएगा, ब्रह्म नेटिव एक्ट पास कराने में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निकाल निभाया था केशव चंद्र सेन ने। तो उसके बाद क्या हुआ था, <clears throat> लेकिन 1873 में इन्होंने अपनी खुद की जो है बेटी, जो कि 12 साल की थी, कूच बिहार के राजा के साथ उसकी शादी कर दी थी। तो फिर मतलब आप किसी चीज़ को प्रमोट कर रहे हो और आप खुद ही उसको नहीं फॉलो कर रहे हो तो समाज कैसे आपको फॉलो करेगा। यही कारण हुआ कि 1878 में ब्रह्म समाज के दो विभाजन और हो गए, एक ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया हो गए, एक साधारण ब्रह्म समाज हो गया, आनंद मोहन बोस और शिवनाथ शास्त्री के अंडर। तो आप लोग इसको हमेशा याद रखिएगा, शिवनाथ शास्त्री और आनंद मोहन बोस ब्रह्म समाज, साधारण ब्रह्म समाज में और ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया में डिवाइड हो गया। और ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया के केशव चंद्र सेन थे और साधारण ब्रह्म समाज के शिवनाथ शास्त्री और आनंद मोहन बोस जी थे, ठीक है, इसको याद रखिएगा। उसके बाद जो है केशव चंद्र सेन जो है भारतीय इतिहास में कुछ दिनों के लिए डार्क में चले गए, उसके बाद उनका कुछ दिनों बाद मृत्यु हो गई, ठीक है। इसमें भी मैंने क्वेश्चन दिए हैं, क्वेश्चन आप लोग अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन दिया हुआ है कि ब्रह्म समाज के बारे में पूछा है कि कौन सा करेक्ट है। Brahma Samaj was established by Raja Ram Mohan Roy in 1829, it supported atheism, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट है in 1865 Brahma Samaj was divided in Brahma Samaj of India and Sadharan Brahma Samaj, ठीक है। आप लोग खुद से इसको अटेम्प्ट कीजिएगा। उसके बाद आते हैं दूसरा क्वेश्चन ये है, which one of the following is correct regarding Brahma Samaj of India. आप इसके चारों ऑप्शन देखिएगा, तीनों ऑप्शन देखिएगा और खुद से करने की कोशिश करिएगा। It opposed idolism, it denied the supremacy of priestly in interpretation of scriptures, it propounded that Vedas are errorless. कोशिश करिएगा, क्वेश्चन बहुत ही सिंपल डाले हैं, क्वेश्चन टफ जो डाला जाएगा या थोड़ा सा और बेटर लेवल पे बनाया जाएगा, डेली प्रैक्टिस पेपर जब आपको दिया जाएगा लेक्चर के बाद तो जरूर उसको अच्छे से करिएगा। इसमें राजा राम मोहन राय के बारे में पूछा गया, he was against British rule in India, he was saddened by the failure of Nepal's revolution, he ignored vernaculars, ठीक है। इसमें आपको ऑप्शन दिए गए हैं, आप इसको लगाने की कोशिश करिएगा खुद से। उसके बाद मैं इसका आंसर्स आपको बताऊंगा।
चलिए अगले टॉपिक पे आते हैं, स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद जी का नाम ओ, मतलब नरेंद्र नाथ दत्त था। विवेकानंद नाम उनको जो है खेतरी के राजा ने सजेस्ट किया था। याद करिएगा, विवेकानंद नाम जो है इनका बचपन से ही नहीं था, उसको खेतरी के राजा ने ही सजेस्ट किया था। एक टाइम पे ये ब्रह्म समाज के जो है मेंबर थे, लेकिन वो कभी खुश नहीं हुए। इनके अंदर एक जिज्ञासा थी, उसको आगे बढ़ाने के लिए एक एक्सप्लोरेशन जारी रहा। आगे चल के रामकृष्ण परमहंस से ये मिले, जो कि इनके गुरु थे। रामकृष्ण परमहंस की शिक्षाएं इनको प्रभावित की, तो थोड़ा बहुत इनको सेटिस्फैक्शन मिला। ठीक है, एक चीज़ और याद कर लीजिएगा, रामकृष्ण परमहंस की वाइफ का नाम जो है शारदा देवी था। क्या था? क्वेश्चन आएगा, रामकृष्ण परमहंस की वाइफ का नाम शारदा देवी। कई जगह क्वेश्चन आया हुआ है, इसीलिए मैंने उसको मेंशन कर दिया है। ठीक है, विवेकानंद जी जो है नियो हिंदुइज्म के प्रचारक थे। नियो हिंदुइज्म क्या था? जो कि वेस्टर्न मटेरियलिज्म और ईस्टर्न स्पिरिचुअलिज्म का एक सिंथेसिस था, ट्रेडिशन एंड मॉडर्निटी का एक सिंथेसिस था, फेथ और साइंस का सिंथेसिस था। ठीक है, न्यू हिंदुइज्म के प्रचारक कौन थे? क्वेश्चन आएगा तो उसके आंसर है स्वामी विवेकानंद। इसमें जो है विजन जो है और रेशनलिटी जो है वेस्ट से लिया गया था, लेकिन कंटेंट जो है इंडिया से लिया गया था, इसलिए इसको न्यू हिंदुइज्म कहते हैं। न्यू वेदांता फिलासफी जो है सपोर्टर भी थे ये। इनके लिए जो है सोशल रिफॉर्म जो है पहले नंबर पे था, रिलीजियस रिफॉर्म जो है दूसरे नंबर पे था। रिलीजन की बात ये तभी करेंगे जब लोगों के पास ये भुखमरी और गरीबी दूर हो जाए, इसीलिए इन्होंने कहा था worship God in man and universal unity of all religion. तो इसको ध्यान में रखिएगा कि इनकी थॉट्स क्या थी। कई बार आप लोगों को स्टेटमेंट बना के दे दिया जाएगा, उसमें वन टू थ्री छाटना होगा, तो इसमें एक स्टेटमेंट ये भी आ सकता है। ये अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म संसद में भागी भाग भागीदारी किए थे। वहाँ पे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस किया था, जो कि इन्होंने विश्व को दिखाया था हिंदुइज्म भी काफ़ी ज़्यादा डायनेमिज्म है और काफ़ी ज़्यादा इनका वहाँ पे सम्मान भी हुआ था। दूसरा वर्ल्ड रिलीजन ऑफ पार्लियामेंट कहाँ हुआ था? पेरिस में हुआ था उन्नीस सौ में। याद रखिएगा पेरिस में सेकंड हुआ था। उसमें कौन पार्टिसिपेट किया था? उसमें भी स्वामी विवेकानंद पार्टिसिपेट किए थे। यूजुअली क्वेश्चन पूछा नहीं गया था, लेकिन जानना चाहिए, कभी भी पूछ सकते हैं। इन्होंने रामकृष्ण मिशन जो है अठारह सौ सत्तानवे में इस्टेब्लिश किया था। उसको बारह नागौर मठ के नाम से पहले बोला जाता था। बारह नागौर एक जगह है। इसको सोसाइटी के तौर पे उन्नीस सौ नौ में रजिस्टर किया गया था, जिसका हेडक्वार्टर बेलूर कोलकाता के और मायावती अल्मोड़ा के नामक जगह पे स्थित है। ठीक है, मैंने आपको पहले ही बताया वेदांता सोसाइटी न्यूयॉर्क में जो है और लंदन में जो है स्वामी विवेकानंद ने स्थापित किया था। एक आयरिश वुमेन जो है सिस्टर निवेदिता, जिसको मार्गरेट नोबेल के नाम से भी जाना जाता था, इनकी पाथ और फिलॉसफी को फॉलो किया था। आगे चल के वो रामकृष्ण मिशन की सदस्य बन गई थी।
आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कर्मयोग, राजयोग, ज्ञान योग के ऊपर बुक कौन लिखा था, तो उसके आंसर होगा स्वामी विवेकानंद जो है। ठीक है, स्वामी विवेकानंद की ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, कर्मयोग, राजयोग, ज्ञान योग। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस ने spiritual father of modern national movement कहा था इनको। स्पिरिचुअल आध्यात्मिक पिता के तौर पे क्वेश्चन आ सकता है कि किसने किसको बोला था, तो सुभाष चंद्र बोस ने स्वामी विवेकानंद को बोला था। आगे चल के आप फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट में देखेंगे काफ़ी लोगों जो स्वामी विवेकानंद से काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड हुए थे और आगे चल के अपने जो रच <clears throat> वर्क थे, कंस्ट्रक्टिव वर्क, उसमें उन उनकी फिलॉसफीज को अपनाया था। इधर भी मैंने क्वेश्चन दिया हुआ है स्वामी विवेकानंद के ऊपर, आप इसको जरूर सॉल्व करिएगा। <clears throat> बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं और आने के चांसेस भी इनमें से काफ़ी ज़्यादा हैं और इसको रिवीजन करते रहिएगा। ठीक है, अगला टॉपिक पे आते हैं दयानंद सरस्वती पे। दयानंद सरस्वती एक रिवाइवलिस्ट पद्धति पे काम किए थे। मैंने आपको बताया कि एक एक्शन हुआ, एक रिएक्शन हुआ, तो रिएक्शन की बात जब भी आती है तो आर्य समाज का सबसे पहला नाम आता है। ठीक है, ये काफ़ी ओपन माइंडेड थे, ऐसा नहीं था कि you know सब कुछ जो है क्लोज सोसाइटी के, अगर कोई भी सोशल रिफॉर्मर है तो बिना ओपन माइंडेड हुए वो काम कर ही नहीं सकता। ठीक है, इनके बचपन का नाम मूल शंकर था, इनके गुरु का नाम जो है विरजा विरजानंद ने इन्हों जो है हिंदुइज्म को प्रचार प्रसार करने के लिए बोला और गुरु से प्रेरणा लेके इन्होंने उसको प्रचार प्रसार करने का प्रतिबद्धता भी ली। ठीक है, तो उसके चलते 1875 में बॉम्बे में आर्य समाज का स्थापित किया। कहाँ पे स्थापित किया, क्वेश्चन आएगा तो बॉम्बे, कई बार दे देता है बॉम्बे, अहमदाबाद, लाहौर, तो उसका आंसर होगा बॉम्बे। और किस ईयर में, 1875 में, बाद में जो कि 1877 में लाहौर में शिफ्ट कर दिया गया था। याद रखिएगा आर्य समाज कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया था, बॉम्बे में। ठीक है, 1875 में। इनकी बहुत ही फेमस वर्क है सत्यार्थ प्रकाश, जो कि हिंदी में इन्होंने केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से लिखी थी, जो कि बनारस से पब्लिश की गई थी। याद रखिएगा सत्यार्थ प्रकाश हिंदी में, और केशव चंद्र सेन से ही प्रेरित होकर इन्होंने हिंदी को नेशनल लैंग्वेज माना था। ठीक है, केशव चंद्र सेन ने बहुत लोगों को इन्फ्लुएंस किया था। मैंने आपको बताया कि वो काफ़ी डायनेमिक आदमी थे, बहुत ही ज़्यादा सोशल रिफॉर्म मूवमेंट में उनका नाम आता है। वो अलग बात है कि बाद में उन्होंने अपनी बेटी की शादी कर दी थी, लेकिन उस टाइम के बहुत ही इन्फ्लुएंशियल आदमी थे। ठीक है, इन्होंने वेदा को बैक टू वेदा जो है स्लोगन दिया और पुराना अनटचेबिलिटी को क्रिटिसाइज किया, वर्णा सिस्टम और अथॉरिटी ऑफ वेदा को एक्सेप्ट किया था। तो आप लोग दिमाग में ये रख लीजिएगा कि उन्होंने वेदा को एक्सेप्ट किया था, पुराना को डिनाई किया था। हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए पुराना के बारे में कि इन्होंने पुराना को सपोर्ट किया था और आप लोग जो है कंफ्यूज हो जाए कि जो आदमी वेदा पढ़ता है पुराना पढ़ता ही होगा। नहीं, दिमाग में रखिएगा कि पुराना जो है उन्होंने डिनाई किया था, क्योंकि कर्मकांड जो है उल्टे सीधे जो भी है उसका स्रोत जो है पुराना में काफ़ी हद तक मिल जाता था इनके अकॉर्डिंग। और जो है अथार वर्णा सिस्टम इन्होंने सपोर्ट किया था। वर्णा सिस्टम याद करिएगा अर्ली वैदिक पीरियड से शुरू हुआ था, वो काफ़ी ज़्यादा डायनेमिक सिस्टम था। उसमें क्या है कि आप जो है अपने ऑक्यूपेशन के अकॉर्डिंग अपना वर्णा जो है चेंज कर सकते थे। तो इनकी भी थिंकिंग वही थी। बाद में जो है रिजिडिटी इसमें कास्ट सिस्टम के अनटचेबिलिटी, डिस्क्रिमिनेशन टाइप की चीज़ें जो है वो लेटर वैदिक पीरियड में जनरेट हुई। ठीक है, तो इसलिए इसमें दिमाग में रखिएगा कि वर्णा सिस्टम को और अथॉरिटी ऑफ वेदा को इन्होंने सपोर्ट किया था और पुराना और अनटचेबिलिटी को इन्होंने क्रिटिसाइज किया था। इन्होंने आगरा, आगरा में जो है पाखंड खंडनी पताका, जो कि मतलब बेसिकली कर्मकांड और पाखंडपन को जो है डिनाई करती थी, उसके लिए कैंपेन चलाया था, तो उसको नाम दिया था पाखंड खंडनी पताका आगरा में। ये यूनिटी ऑफ गॉड मतलब गॉड की एकता में भरोसा रखते थे और मोनोथीज्म को सपोर्ट किया था और लॉ ऑफ कर्मा को भी सपोर्ट किया था, लेकिन इन्होंने अवतारवाद को डिनाई किया था। ठीक है, लॉ ऑफ कर्मा को भी सपोर्ट किया था, उसको माना था। लॉ ऑफ कर्मा जो है ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल, एक, एक बॉडी से दूसरी बॉडी, उसका मतलब को स्थानांतरित होना। साथ ही साथ इस ये, मतलब ये एक लॉ ऑफ कर्मा ये होता है कि आप अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे, बुरा करोगे तो बुरा पाओगे, तो इसकी प्रेरणा यहीं से मिलती है। ये पहले इंडियन थे जिन्होंने स्वराज वर्ड यूज किया। स्वराज मतलब जो होता है सेल्फ गवर्नेंस, और इनको Martin Luther King of India बोला जाता था। याद रखिएगा, क्वेश्चन आता है Martin Luther King of India किसको बोला जाता था, उसका आंसर जो होगा दयानंद सरस्वती जी होंगे। और स्वराज किसने जो है पहली बार यूज किया वर्ड, दयानंद सरस्वती। दोनों पे क्वेश्चन आ चुका है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने बता दिया कि हिंदी लैंग्वेज जो है इन्होंने केशव चंद्र, हिंदी को नेशनल लैंग्वेज केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से इन्होंने माना था। ठीक है, एजुकेशन फील्ड में अगर बात आती है आर्य समाज की तो उसकी योगदान बहुत ही बड़ा है। एजुकेशन के लिए जो है दयानंद आंग्लो वैदिक विश्वविद्यालय जो है 1886 में लाहौर में लाला हंसराज ने इस्टेब्लिश किया। लेकिन इसमें भी प्रॉब्लम थी मीडियम ऑफ एजुकेशन को लेके। कुछ लोग चाहते थे वर्नाकुलर लैंग्वेज को एजु लेकर एजुकेशन दिया जाए, देसी लैंग्वेज को, हिंदी लैंग्वेज को, और कुछ लोग चाहते थे इंग्लिश लैंग्वेज में एजुकेशन प्रोवाइड किया जाए। तो इसके चलते जो है आगे इसमें चल के फूट पड़ गई। 1902 में स्वामी श्रद्धानंद के अंडर जो है हरिद्वार में गुरुकुल की स्थापना की गई। ठीक है, 1902 में स्वामी श्रद्धानंद के अंदर। अच्छा, आर्य समाज का एक निगेटिव पॉइंट ये था कि कम्युनलिज्म काफ़ी ज़्यादा इसके कारण बढ़ा था और इन्होंने शुद्धि मूवमेंट भी स्टार्ट किया था। शुद्धि मूवमेंट में क्या था कि मिडिवल इंडिया, मिडिवल पीरियड में काफ़ी जो हिंदू जो है मुस्लिम में कन्वर्ट हो गए थे, इनको घर वापसी का काम जो है कराना शुरू किया था। इसी के चलते जो है आप लोग याद रख कर मतलब पढ़ेंगे आगे चल के, एक स्वामी जो है सहजा स्वामी जो श्रद्धानंद का जो है मर्डर हो गया था 1925 में। उन्होंने भी शुद्धि मूवमेंट वापस स्टार्ट किया था। वो एक टाइम खिलाफत और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के टाइम पे हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक थे। उस टाइम पे उनका मुस्लिम ने भी पैर चूमा था। वो बहुत ही मतलब हिस्ट्री पे बहुत ही ग्लोरीफाइड वर्ड में लिखा जाता है हिंदू मुस्लिम एकता के जब प्रतीक की बात होती है। और अट्ठारह में ही दयानंद सरस्वती ने गौरक्षणी सभा को बनाया था और गौरक्षणी सभा में काफ़ी कांग्रेस के भी मेंबर थे। यही कारण है कि मुस्लिम जो है अक्सर इसको हिंदू की पार्टी का दोषारोपण करते थे और मुस्लिम एलिनिएट करते थे अपने आप को कांग्रेस से। इसमें भी मैंने क्वेश्चन दिया हुआ है, आप इन क्वेश्चंस को पढ़िएगा। आर्य समाज पे क्वेश्चन दिया हुआ है, दयानंद सरस्वती के बारे में क्वेश्चन दिया हुआ है, सेल्फ गवर्नेंस के बारे में क्वेश्चन दिया है कि वही जो मैंने आपको बताया, तो इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है, थोड़ा फैक्चुअल है, बाकी मैं आंसर इसको आपको बाद में बताऊंगा। फिर आते हैं थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में। थियोसोफिकल सोसाइटी जो है बीपी ब्लावस्की और अमेरिकन कर्नल अल्कॉट ने स्टैब्लिश किया था। कहाँ स्टैब्लिश किया था? 1875 में न्यूयॉर्क में स्टैब्लिश किया था। क्वेश्चन आता है कि कई बार कि 1875 में मद्रास के अडियार में स्टैब्लिश किया था, तो नहीं, बिल्कुल नहीं। मद्रास के अडियार में जो है इंडिया में आके इन्होंने स्टैब्लिश किया था, हेडक्वार्टर बाद में बनाया था, शिफ्ट कर दिया था, लेकिन शुरुआत इसकी 1875 में कहाँ से हुई थी? न्यूयॉर्क से हुई थी। ये शायद यूपीएससी 2013 का है या 12 का क्वेश्चन भी है कि उसमें जो है अडियार ही दे दिया था, तो ये लोग भूल गए थे कि न्यूयॉर्क से ही स्टार्ट हो गया था। इनका दयानंद सरस्वती के साथ कुछ पत, कुछ पत्राचार हुए थे, करस्पॉन्डेंस हुआ था, जिसके बेसिस पे ये दोनों मूवमेंट को आ, मतलब आर्य समाज जो मूवमेंट चला रहा था और थियोसोफिकल सोसाइटी जो मूवमेंट चला रही थी उसको यूनिफाई करना चाहते थे, लेकिन वो बहुत ही छोटे टाइम के लिए चला, जो कि आगे चल के टूट गया था। अट्ठारह में ये इंडिया आए और अड्यार को हेडक्वार्टर बनाया, जो कि मैंने आपको बता चुका था।
ये बेसिकली हिंदुइज्म को सपोर्ट करते थे, उससे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे, जो कि डेरोगेटरी रिमार्क जो है क्रिश्चियन मिशनरीज मानते मारते थे हिंदुइज्म के गॉड को लेकर, उनके प्रिंसिपल्स को लेकर, उसको इन्होंने काफ़ी ज़्यादा बचाव किया था। तो जो है इन्होंने यूनिटी ऑफ गॉड पे भी विश्वास किया। थ्री फोल्ड इमेनेशन जो है, ये आप फिलोसफिकल है, आप इसको बहुत डिटेल में मत जाइएगा कि क्या होता है थ्री फोल्ड और हायरार्की ऑफ एंजल्स क्या होता है, ये सब मत जान, जानने की कोशिश करिएगा, बस इतना जान लीजिएगा इन्होंने इसको सपोर्ट किया। Human spirit and sub human intelligence को भी सपोर्ट किया, यूनिवर्सल ब्रदरहुड को भी सपोर्ट किया। बाद में मैंने आपको बताया हिंदुइज्म को इन्होंने वेस्टर्न मिशनरीज के डेरोगेटरी रिमार्क से बचाया था। एक इनके साथ इवेंट हुआ था जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ सकता है कि स्टेटमेंट देके कि किसने बोला था कि तिब्बत के साथ उनको सुपरनेचुरल पावर जो कुछ लोग रखते हैं उनके साथ इनका करस्पॉन्डेंस हुआ, कांटेक्ट हुआ, मिली उनसे, ये किसने बोला था? ये अगर आपका क्वेश्चन आ जाए तो बीपी ब्लावस्की के साथ हुआ था। तिब्बत से इनको क्लेम था कि कुछ लोग जो है तिब्बत में रहते हैं जिनके पास जो है मिरेकुलस पावर है, इनके साथ उन्होंने जो है करस्पॉन्डेंस किया था और काफ़ी कुछ इनको आध्यात्म की ओर बढ़ाया उन्होंने। ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट इतना ही है, आप इतना ही दिमाग में रखिएगा। एनी बेसेंट ने इसको पॉपुलर किया था। एनी बेसेंट जो है बाद में इसमें ज्वाइन हुई थी और आप लोग जानते होंगे थियोसोफिकल सोसाइटी के मेंबर थी, नहीं जानते तो आज भी जान लीजिए। उन्होंने इसको काफ़ी ज़्यादा प्रचार प्रसार किया। एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन आता है, सेंट्रल हिंदू कॉलेज को किसने, उस फाउंडेशन किसने रखा था? तो बनारस में अट्ठारह सौ अट्ठानवे में एनी बेसेंट ने ही रखा था, जो कि बाद में चल के B H U Banaras Hindu university में कन्वर्ट हुआ था। ठीक है, ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में, मैं इसीलिए आपको जोर जोर दे दे देकर बोल रहा हूँ कि आप लोग इसको दिमाग में रख लीजिएगा, कान खड़े हो जाना चाहिए जब ऐसी चीज़ें बोला जाए कि जो एग्जाम में आया हुआ है। किसी ने में भी अगर एक दो तीन चार स्टेटमेंट है तो एक स्टेटमेंट यही डाल, डाल दिया, आप सब पढ़े हैं, यही नहीं याद आया तो भूल गए तो बेकार हो जाएगा। या मे भी यही क्वेश्चन आ गया, ऑप्शन दे दिए तो आपको मार्क्स उतने ही मिल रहे हैं, उसके लिए बराबर ही मिल रहे हैं, तो हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मैंने राइट साइड में कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, उसको आप लोग सॉल्व करिएगा। फिर आते हैं प्रार्थना समाज पे। प्रार्थना समाज के बारे में आते हैं अठारह सौ सड़सठ में आत्माराम पांडुरंगा ने इसको इस्टेब्लिश किया था। ये भी केशव चंद्र सेन से इन्फ्लुएंस हुए थे। केशव चंद्र सेन से इन्फ्लुएंस होने की बात आती है तो आत्माराम पांडुरंगा इन्फ्लुएंस हुए थे। और कौन इन्फ्लुएंस हुआ था जल्दी बताइए? दयानंद सरस्वती, नेशनल लैंग्वेज हिंदी को मानने में। ठीक है, रानाडे जो कि इसको काफ़ी ज़्यादा फेमस किए थे, जिनके नाम के साथ हम लोग प्रार्थना समाज अक्सर जोड़ देते हैं, वो इसको इस्टेब्लिश, उसके फाउंडर मेंबर नहीं थे, इस्टेब्लिश नहीं किए थे, कभी भी क्वेश्चन आ जाए, उन्होंने वो इसके साथ अठारह सौ उनहत्तर में जुड़े थे। ठीक है, वो डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी के भी मेंबर थे, जिस जो कि तिलक और चिपलुकर द्वारा स्थापित किया था। याद करिए, मतलब आपको नहीं पता होगा तो मैं आज बता देता हूं कि 1907 में सूरत स्प्लिट हुआ था एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेटर्स के बीच में। रानाडे जो है मॉडरेटर्स में आते थे और तिलक जो है एक्सट्रीमिस्ट के मतलब उसमें बिलोंग करते थे, ठीक है, गुट में उसके लीडर थे। तो इन लोगों के व्यक्तित्व लड़ा, पर्सनालिटी का जो क्लैश था बहुत ही पहले से चल रहा था, इसका जो बेस जो है बहुत पहले से बन रहा था। इन दोनों का मद्रास में, सॉरी बॉम्बे में जो है बहुत पहले पर्सनालिटी व्यक्तित्व टकराहट होती थी। तो आगे मैं आपको 1907 में सूरत, सूरत स्प्लिट के टाइम पे बताऊंगा, क्योंकि तिलक ने इनको जो है डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी जो है इनसे छीन ली थी, इनका इन्फ्लुएंस उसमें कम कर दिया था। और रानाडे जो है इनके अगरकर करके एक साथी थे, आप लोगों को आगे मैं इसमें ही बताऊंगा इसी चैप्टर में कि जो केसरी और मराठ मराठा के जो है पहले संपादक थे, जो कि तिलक के काफ़ी खास थे, उनको अपनी ओर मिला लिया था। तो ये लड़ाई व्यक्तित्व की यार कहीं भी राजनीति हम, हमेशा हुई है, हर युग में हुई है, तो राजनीति हर जगह चलती थी। और सूरत स्प्लिट का सबसे बड़ा रीजन था कि जो वेस्ट इंडिया में राजनीति चलती थी बॉम्बे प्रोविंस में, वो बहुत ही बड़ा रीजन था। तो आज ही बता दे रहा हूँ, थोड़ा बहुत यहाँ पे आइडिया ले लीजिए, आगे पूरा डिटेल में बताऊंगा जब वहाँ बताऊंगा। ये अपने ऑक्यूपेशन से बॉम्बे हाई कोर्ट के जज थे। तो आप लोगों को चार स्टेटमेंट बना के पूछ सकता है कि रानाडे जो है ये थे, प्रार्थना समाज के मेंबर थे, ये अपने ऑक्यूपेशन से बॉम्बे हाई कोर्ट के जज थे, हाँ ये सही बात है। और जो है कि पश्चिमी भारत के पुनर्जागरण के अग्रदूत अगर पूछा जाए, भारत के पुनर्जागरण के अग्रदूत पूछा जाए तो राजा राम मोहन राय, लेकिन पश्चिमी भारत के पुनर्जागरण के अग्रदूत पूछा जाए तो उसका आंसर है रानाडे। रघुनाथ राव के साथ इन्होंने India Indian national social social conference जो है अठारह में मद्रास में स्टैब्लिश किया था। इंडियन नेशनल सोशल कांग्रेस थोड़ा सा कॉन्फ्रेंस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लीजिएगा। अठारह में मद्रास में इन्होंने स्थापित किया था। बेसिकली ये सोशल एस्पेक्ट पे काफ़ी ध्यान देता था। देखिए कांग्रेस जब स्टैब्लिश हुआ था तो वो पॉलिटिकल स्फीयर की बात करता था, अपने मंच से इसने सोशल स्फीयर के बारे में बात करने को मना कर दिया था। तो रानाडे जी चाहते थे कि सोशल स्फीयर में भी रिफॉर्म लाया जाए, तो इसलिए इन्होंने इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस बनाया था, जिसको कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में तिलक ने कांग्रेस के मंच से बंद करवा दिया था। पर्सनालिटी व्यक्तित्व की क्लास, पर्सनालिटी क्लास, ठीक है। गोखले ने इनको तुकाराम एकनाथ के साथ जो है कंपेयर किया था। क्वेश्चन आपको आ सकता था, आज आ सकता है कि एकनाथ और तुकाराम के साथ किसको गोखले ने कंपेयर किया, रानाडे, या आ सकता है कि रानाडे को एकनाथ तुकाराम के साथ किसने कंपेयर किया, तो उसका आंसर होगा गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि आगे चल के मॉडरेटर्स के लीडर बने थे। इन्होंने भी मोनोथीज्म को एम्फेसाइज किया, ठीक है।
और सोशल रिफॉर्म पे मैंने बताया था, इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस बनाया, तो इनका जो है सोशल रिफॉर्म पे ज़्यादा मतलब फोकस था, ठीक है। डी के कर्वे विष्णु परमहंस शास्त्री जो है इनके साथी थे। इन्हों अगर आपको कई बार क्वेश्चन मिलेगा डी के कर्वे विष्णु परमहंस शास्त्री, इन्होंने जो है वुमेन इमेंसिपेशन पे काफ़ी ज़्यादा काम किया था। इनके साथ मिलकर इन्होंने जो विडो रीमैरिज एसोसिएशन और विडो होम एसोसिएशन इस्टेब्लिश किया था। मैं मैंने यहाँ विडो लिखना भूल गया, तो मैं आप लोगों को जब पीडीएफ प्रोवाइड करूँगा तो इसमें ये विडो लिख दूंगा, ठीक है। विडो रीमैरिज एसोसिएशन और widow home association D K Karve और विष्णु परमहंस शास्त्री के साथ मिलकर जो है इन्होंने इस्टेब्लिश किया था, ठीक है। एक चीज़ और आप लोगों को क्वेश्चन कई बार मिल सकता है कि विडो होम एसोसिएशन किसने बन इस्टेब्लिश किया था, उसमें चार अलग अलग ऑप्शन दे देते हैं, डी के कर्वे, विष्णु परमहंस शास्त्री और रानाडे। तो उसका जो सही आंसर होगा आप हमेशा डी के कर्वे बनाइएगा। उन्होंने पूरी लाइफ जो है इसमें बिता दिया। डी के कर्वे मोस्ट इंपॉर्टेंट है जब भी वुमेन एम्पावरमेंट की बात आती है, इमेंसिपेशन की बात आती है, वुमेन एजुकेशन की बात आती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्य शोधक समाज क्वेश्चन हमने दिए हुए हैं, इसको क्वेश्चन भी सॉल्व करिएगा। थोड़ा बहुत कॉन्सेप्चुअल है, थोड़ा बहुत फैक्चुअल है। जब ये क्वेश्चन अभी आपके लेफ्ट साइड में थ्योरी या राइट साइड में क्वेश्चन है तो हो सकता है आपको इजी लगे, लेकिन यही क्वेश्चन जब अगर आप थ्योरी के बगैर देखेंगे तो ये चीज़ आपको टफ लगेगी, ठीक है। अगला टॉपिक है सत्यशोधक समाज। सत्यशोधक समाज जो है ज्योतिबा फुले ने स्टैब्लिश किया था। कब किया था? 1873 में। किसने किया था? ज्योतिबा फुले। फिर से बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, ज्योतिबा फुले का सत्यशोधक समाज बहुत ही इंपॉर्टेंट है 1873 में। ये एक माली फैमिली मतलब निम्न कुल में जन्मे थे, ठीक है। तो ऑब्वियसली इनको बहुत सी समस्याएं झेलनी पड़ी थी। ये ब्राह्मणिकल सुप्रीमेसी जो कि सभी कुरीतियों का उपज मतलब स्रोत था, उसके अगेंस्ट उन्होंने कैंपेन किया था। इनका सबसे इंपॉर्टेंट जो वर्क है गुलामगिरी था, जो कि उन्होंने 1872 में लिखा था। कौन सा आ, सबसे इंपॉर्टेंट वर्क था? गुलामगिरी, 1872 में, ठीक है। इनका एक और वर्क था सार्वजनिक सत्य धर्मा, सार्वजनिक सत्य धर्मा, तो इसको भी याद रखिएगा, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन गुलामगिरी जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। इनकी वाइफ जो है सावित्री बाई जो है वो भी एक समाज सुधारक थी, जिन्होंने पूना में जो है लड़कियों के लिए एक स्कूल खोला था और होम फॉर विडो 1874 में इस्टेब्लिश किया था। तो मतलब पति पत्नी जो है दोनों इंपॉर्टेंट है, कई बार एक स्टेटमेंट दो स्टेटमेंट बना के दे सकता है, ठीक है। इनको महात्मा की उपाधि दी गई थी, महात्मा ज्योतिबा फुले, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है ज्योतिबा फुले के बारे में। बेसिकली ये लो कास्ट मूवमेंट में आता है, लेकिन हमने यही बता दिया, उसको मैं आगे भी बताऊंगा, तो इसको पहले ही बता दिया है मैंने।
फिर आते हैं ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अगर विडो रिमैरिज की बात आती है तो सबसे पहला नाम आप लोगों के दिमाग में आना चाहिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ये भी विवेकानंद की तरह जो है वेस्टर्न और ईस्टर्न थॉट के सिंथेसिस पे विश्वास रखते थे, ठीक है। वेस्टर्न मटेरियलिज्म और ईस्टर्न स्पिरिचुअलिज्म के जो है सिंथेसिस चाहते थे। इनकी बहुत ही फेमस मैगजीन थी जिसका नाम था इंदु प्रकाश। इसको याद रखिएगा कि इंदु प्रकाश किसने संपादित की थी, उसके आंसर होगा ईश्वर चंद्र विद्यासागर, जिन्हों जिसमें इन्होंने विडो रीमैरिज को जो है काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया था, ठीक है। ये नॉन ब्राह्मण के लिए संस्कृत कॉलेज खोले थे और विडो रीमैरिज के लिए कैंपेन किए थे। इन्हीं के चलते जो है लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे विडो रीमैरिज एक्ट 1856 पास किया था। मैं सारे जो है एक्ट जो है आपको नीचे इकट्ठे बताऊंगा। और एक दो चीज़ और याद रख लीजिएगा, जब भी मैं कोई टर्म्स की बात करता हूं तो ज़रूरी नहीं है कि वो टर्म्स यहीं एक्सप्लेन किया जाए। जैसे मैं बात किया था ऊपर विलियम जोन्स, विल्किंस, अगर आप लोग कहीं पढ़े होंगे कि विलियम जोन्स ने अभिज्ञान शाकुंतलम का ट्रांसलेशन किया था, एशियाटिक सोसाइटी बनाया था, तुरंत आप लोगों के कान खड़े हो जाएं, अरे सर ने तो ये चीज़ बताया नहीं, अभिज्ञान शाकुंतलम को किसने ट्रांसलेट किया था और भागवत गीता को किसने ट्रांसलेट किया था, 1813 चार्टर भी ऊपर मेंशन है, उसके बारे में तो बताया नहीं। तो भाई उसको टेंशन मत लेना, एजुकेशन वाला जब सेक्शन बताऊंगा तो उसमें मैं सब कुछ बताऊंगा, विलियम जोन्स के बारे में बताऊंगा, हंटर कम, Hunter commission, Woods dispatch से लेके हंटर कमीशन से लेके मैकाले पॉलिसी, सब कुछ मैं उसमें आपको बताऊंगा। साथ ही साथ 1813 चार्टर, 1833 चार्टर, सब कुछ उसमें बताऊंगा, डिटेल में बताऊंगा कि एजुकेशन के लिए 1 लाख फंड आया, सब कुछ उसमें वहीं पे बताया जाएगा और चार्टर का अलग चैप्टर बनेगा, ठीक है। अभी इसी टॉपिक पे ध्यान रखते हैं। बेथून कॉलेज के सचिव होने के नाते इन्होंने अपने खुद के खर्चे पर 35 गर्ल्स स्कूल खोले थे, जो कि बहुत बड़ी बात थी उस टाइम पे। अट्ठारह, ये सब 19वीं शताब्दी के बारे में बात हो रही है, आप सोच भी नहीं सकते कितनी बड़ी बात होगी उस टाइम पे, ठीक है। चलते हैं हम आगे। याद रखिएगा इसमें Indu Prakash widow remarriage act किसके कारण आया था, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के कारण। अगले आते हैं बाल शास्त्री जाम्बेकर। अगर पश्चिम इंडिया में मतलब मराठे जर्नलिज्म के फादर कोई बोले जाते हैं तो बाल शास्त्री जाम्बेकर। ये एक लाइन में भी पूछा जा सकता है, दो तीन सेंटेंस में भी पूछा जा सकता है। इसमें ऑप्शन तिलक विलक और, और रानाडे ये सब दिए जा सकते हैं, लेकिन नहीं, इसका आंसर होगा बाल शास्त्री जाम्बेकर। इन्होंने भी ब्राह्मणिकल आर्थोडॉक्सी, जो कि सभी चीज़ की प्रॉब्लम थी, उसके ऊपर अटैक किया था, ठीक है। इनकी एक सबसे इंपॉर्टेंट वर्क था दिग्दर्शन, जो कि साइंस और हिस्ट्री का एक सिंथेसिस था, सिंथेसाइज किया था हिस्ट्री भारत की, साइंस जो है वेस्टर्न थॉट की। मैंने बोला ना जितने सामाजिक सुधार आंदोलन हुए वेस्ट से विजन जरूर लिए हैं और कंटेंट जो है ईस्ट से लिए हैं।
ये एल्फिंस्टन कॉलेज के एक हिंदी के प्रोफेसर थे, जो कि मतलब पहले प्रोफेसर थे, सोच सकते हैं उस टाइम एल्फिंस्टन कॉलेज जो है आज के टाइम का ऑक्सफोर्ड था इंडिया के लिए, ठीक है, वहाँ से ही मुनरो वगैरह निकले थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉलेज था, वहाँ पे हिंदी का प्रोफेसर बनना बहुत बड़ी बात थी। इन्होंने बॉम्बे में नेटिव जनरल लाइब्रेरी स्टैब्लिश किया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बॉम्बे में नेटिव जनरल लाइब्रेरी किसने बनाया था, तो उसका आंसर जो होगा बाल शास्त्री जाम्बेकर जी होंगे, ठीक है। क्वेश्चन दिया है कुछ, देख लीजिएगा, बाल शास्त्री जाम्बेकर याद करिएगा, पिछली बार याद रखिएगा दयानंद सरस्वती और राजा राम मोहन राय विवेकानंद से हटके भी क्वेश्चन आते हैं, तो ये सब लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर आते हैं शिवनारायण अग्निहोत्री, जिनका कि देव समाज था, जिसको शिवनारायण अग्निहोत्री ने लाहौर में अठारह सौ सतासी में स्टैब्लिश किया था। ये ब्रह्म समाज के फॉलोअर थे, तो जो भी ब्रह्म समाज के थॉट्स थे सब इनके देव समाज में था, ठीक है, याद रखिएगा। और इन देव शास्त्र इन्होंने कंपाइल किया था, याद करिएगा देव समाज शिवनारायण अग्निहोत्री अठारह सौ सत्तासी में लाहौर में, ठीक है। देव शास्त्र से देव समाज दोनों मैच करता है, तो वो सेम ही, मतलब जो रटने का जुगाड़ बता रहा हूँ आपको, और कुछ नहीं। फिर आता है राधा स्वामी सत्संग आता है। ये शिवदयाल साहब, जिसका तुलसी राम नाम था, उन्होंने आ, आगरा में अठारह सौ इकसठ में इस्टेब्लिश किया था। ये सुप्रीमेसी ऑफ गुरु पे ज़्यादा फोर्स करते हैं और मोक्ष, संसार से मोक्ष, जो कि हिंदू धर्म में हर फिलॉसफी में है, उसको, उसके ऊपर फोकस ज़्यादा करते हैं। तो इसमें इंपॉर्टेंट कौन है? राधा स्वामी सत्संग जो है अठारह सौ इकसठ में आगरा में शिवदयाल साहब, जिसको तुलसी राम भी नाम था, सही। और इसकी प्रीचिंग क्या थी, तो ये आप लोग ध्यान रख लीजिएगा कि सुप्रीमेसी ऑफ गॉड और रिनंसिएशन ऑफ वर्ल्ड। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, इधर फैक्ट है उधर क्वेश्चन है, तो अभी तो सिंपल ही रखे जा रहे हैं। डीपीपी में आपको थोड़ा टफ क्वेश्चन दिए जाएंगे। फिर क्वेश्चन आ, फिर टॉपिक आता है गोपाल हरि देशमुख, जिनको लोकहितवादी भी बोला जाता था। तो क्वेश्चन आता है कि लोकहितवादी इसमें से किसको बोला जाता है, जिसको ऑप्शन में आपको लगाना है गोपाल हरि देशमुख को। ये जज थे अपने ऑक्यूपेशन से, कई बार स्टेटमेंट कई पूछ लिए जाते हैं, दो तीन चार चीज़ें उसमें ऑक्यूपेशन, खासकर यूपीएससी आप अक्सर देखते होंगे ईपीएफओ जैसे एग्जाम में या सीएपीएफ जैसे एग्जाम में, जब भी सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स एग्जामिनेशन से हट के बात होती है तो उसमें जो है काफ़ी डिटेल में घुस जाते हैं, ठीक है। तो ये अपने ऑक्यूपेशन से जज थे और ये गवर्नर जनरल काउंसिल में एक मेंबर भी थे। हिटेचू करके इनकी एक वीकली थी जो कि उतना इंपॉर्टेंट नहीं थी जितना कि अब जो है सतपत्रेन इंपॉर्टेंट बता रहा हूं मैं आपको है। सतपत्रेन किसकी थी? गोपाल हरि देशमुख, जिसको लोकहितवादी कहते थे, आप दिमाग में रख लीजिए। ये बेसिकली हंड्रेड लेटर्स का एक कलेक्शन था जो कि सोशल एस्पेक्ट ऑफ सोसाइटी जो है बताता था, सामाजिक संरचना समाज की बताता था, ठीक है। उसमें रिफॉर्मेटिव व्यू पॉइंट भी देते थे।
तो गोपाल हरि देशमुख के ऊपर एक दो क्वेश्चन बनाए हैं, आप देख लीजिएगा, मैं आंसर बाद में दूंगा। फिर विष्णु परमहंस शास्त्री के बारे में आते हैं। विष्णु परमहंस शास्त्री के बारे में मैंने, मैंने थोड़ा बहुत ऊपर बताया है रानाडे डी के कर्वे के साथ। इनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है विधवा विवाह उत्तेजक मंडल 1865 में इन्होंने बनाया था। और अनटचेबल के लिए पूना में सबसे पहले स्कूल किसने स्टार्ट किया था, उसके लिए आपका आंसर होगा विष्णु परमहंस शास्त्री। आपको ऑप्शन में दे सकते हैं अंबेडकर जी, लोकहितवादी और ज्योतिबा फुले, तो उसका आंसर लेकिन विष्णु परमहंस शास्त्री होगा, ठीक है। फिर आते हैं बहराम जी मालाबारी। इनके दो काम बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे, मैं एक्ट के बारे में बोला हूं कि एक जगह कंपाइल कर दिया हूं, अभी आपको सब कुछ बता दूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। जैसे मैंने ऊपर बताया नहीं कि सती जो है अठारह सौ उनतीस एक्ट के थ्रू जो है बंगाल में सबसे पहले बार बैन किया गया रूल सत्रह के। उसके बाद आप लोगों को बता दूंगा, मतलब एक ही अलग-अलग बताऊंगा तो आप थोड़ा टेंशन में आ जाओगे, इसलिए मैंने उसको नीचे एक जगह इकट्ठे बताया हुआ है, ठीक है। अठारह सौ इक्यानवे age of consent act Behramji Malabari के कैंपेन के द्वारा आया और सेवा सदन 1908 में इन्होंने स्थापित किया, ठीक है। ये कहाँ के थे आप लोग खोज लीजिएगा, क्वेश्चन मैंने बनाया हुआ है, अभी नहीं बताऊंगा, जब आंसर बताऊंगा तो उसमें एक्सप्लेनेशन में बताऊंगा। फिर आते हैं गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि मॉडरेटर्स के बहुत बड़े लीडर थे। अगर मॉडरेटर्स की बात आती है तो गोपाल कृष्ण गोखले का नाम आता है। ये जो है रानाडे के शिष्य थे और इनके जो शिष्य थे गांधी जी थे। दोनों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी जी किसके शिष्य थे, कई बार आ जाता है, तो वो राणे, गोपाल कृष्ण गोखले के शिष्य थे, ठीक है। इन्होंने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी 1905 में बॉम्बे में बनाई थी। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी कब बनाई थी इन्होंने? 1905 में बॉम्बे में बनाई थी। किसने बनाई थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने, ठीक है। क्वेश्चन कुछ दिए हुए हैं गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में, आप इसको सॉल्व करिएगा। गोपाल कृष्ण गोखले ने अपने जो लॉर्ड कर्जन थे उनका जो पीरियड था उसको औरंगजेब के प्रशासन से कंपेयर किया था। औरंगजेब के प्रशासन से इन्होंने लॉर्ड कर्जन का जो है टेन्योर जो है कंपेयर किया था। क्वेश्चन आ सकता है कि किसने लॉर्ड कर्जन के टेन्योर को औरंगजेब से कंपेयर किया था, तो उसका आंसर होगा गोपाल कृष्ण गोखले। जो अब गवर्नर जनरल में पढ़ाऊंगा उसमें जो है इसको बहुत ही आराम से वहां पे बताऊंगा लॉर्ड कर्जन में, ठीक है। टेंशन मत लीजिएगा, अभी बता दे रहा हूँ तो एक प्लेटफॉर्म डेवलप होता रहेगा, आप लोगों को धीरे धीरे याद भी होता रहेगा। एक चीज़ और था गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में ने ऊपर अभी मैंने आपको बताया रानाडे को एकनाथ तुकाराम से कंपेयर किया, तो कंपेयर करने में गोपाल कृष्ण गोखले जो है बहुत ही आगे थे, ठीक है।
फिर आते हैं बहुजन समाज। बहुजन समाज बेसिकली एंटी कांग्रेस था। वो इनको ब्राह्मण का एक ऑर्गेनाइजेशन पे करके जो है इनके इनको एक आरोप, दोषारोपण करता था उनके ऊपर। इसको जो है स्टैब्लिश किया था मुकुंद राव पाटिल और शंकर राव ने, जाधव ने। ठीक है, चलिए आते हैं अगले पे। धर्म सभा। धर्म सभा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राधाकांत देव जो है 1830 में बंगाल में इसको एस्टेब्लिश किया था। इसने जो है Socio रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट का विरोध किया था और सती प्रथा का भी विरोध किया था। ये चाहते थे समाज में स्टेटस को। राधा का राधाकांत देव जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनका और ब्रह्म समाज का जो है काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट रहता था उस टाइम पे। वो चाहती थी सती प्रथा बैन हो, ये चाहते थे नहीं बैन हो। तो राधाकांत देव और उनके धर्म धर्म मतलब जो है धर्म, धार्मिक चीज़ें, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, कैसे भी करके एक जुगाड़ की ज़रूरत है, ठीक है। फिर आते हैं परमहंस मंडली पे। परमहंस मंडली जो है अट्ठारह में दादोबा पांडुरंगा ने महाराष्ट्र में स्टैब्लिश किया था, ठीक है। दादोबा पांडुरंगा ने परमहंस मंडली स्टैब्लिश किया था। प्रार्थना समाज किसने बनाया था? आत्माराम पांडुरंगा ने। परमहंस मंडली जो है दादोबा पांडुरंगा, ये मोनोथीज्म को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। इतना ही इसमें इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा इसके डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। फिर आते हैं हम लोग गोपाल गणेश आगरकर में। गोपाल गणेश आगरकर जो है केसरी और मराठा के जो है फर्स्ट एडिटर थे। ये किसकी पत्रिकाएं थी? जब मैं आपको पत्रिका में पढ़ाऊंगा तो ये जो है आप उसमें जानेंगे। ये तिलक की पत्रिकाएं थी, लेकिन इसके पहले <coughs> पहले एडिटर जो बात आती है तो गोपाल गणेश आगरकर, जी जी आगरकर, जो तिलक के बहुत ही खास थे। मैंने बताया था व्यक्तित्व के टकराव के टाइम पे क्या हुआ था, दोबारा नहीं बताऊंगा। एक चीज और याद रखिएगा, मराठा जो है कई बार पूछ लिया जाता है कि मराठा किस लैंग्वेज में थे, तो मराठा इंग्लिश लैंग्वेज में थी, ठीक है, इसको दिमाग में बिठा लीजिए। फिर अगला आता है social service league. Social service league जो है गो, गोखले के एक शिष्य थे एन एम जोशी, जिसका नाम था नारायण मल्हार जोशी, उन्होंने बॉम्बे में स्टैब्लिश किया था। गोखले के शिष्य थे नारायण मल्हार जोशी, उन्होंने स्टैब्लिश किया था। ये मेंबर भी थे, किसके मेंबर थे? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के, लेकिन बाद में नहीं थे। ये all India trade union Congress को भी 1920 में स्टैब्लिश किया था। जब ट्रेड यूनियन की बात आती है, आप ईपीएफओ का एग्जाम दे रहे हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं आपको फैक्ट्री एक्ट, ट्रेड यूनियन और मिल प्रोटेस्ट, ये सब कुछ मैं जो है अलग से एक चैप्टर में बताऊंगा। अभी के लिए इतना याद रखिए, नारायण मल्हार जोशी ने जो है All India Trade Union Congress और सोशल सर्विस लीग, लीग वाला मतलब चीज याद रख लीजिएगा दिमाग में, एन एम जोशी थे। मैं शुरुआती दिनों में बहुत ही कंफ्यूज होता था, आ, मे बी आप भी कंफ्यूज हो कि जी के गोखले का सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी और सोशल सर्विस लीग में मैं भी मैं बहुत ही कंफ्यूज होता था, तो आप किसी तरीके से इसको याद कर लीजिए। फिर आते हैं भारत धर्म महामंडल के बारे में। ये ऑर्थोडॉक्स हिंदुइज्म को डिफेंस करता था। ये शायद पिछले साल क्वेश्चन भी आया था, इसीलिए क्वेश्चन आया था कि लीग से हटके था, <coughs> इसीलिए मैं कहता हूँ धर्म सभा जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ऑर्थोडॉक्स हिंदुइज्म को सपोर्ट करता था, जो कि उस टाइम पे चेंज लाना चाहते थे। Arya Samaj, Theosophical Society, R K Mission जो है डायनेमिज्म लाना चाहते थे, वो इसका अगेंस्ट करते, विरोध करते थे। इसके संस्थापक जो थे पंडित दीनदयाल शर्मा जी थे। 1890 में पंजाब में किया था। कब किया था? 1890 में पंजाब में। किसने किया था? पंडित दीनदयाल शर्मा। इसके, इनके बारे में डिटेल में नहीं जानेंगे। एक और भी समाज था जो कि उस टाइम पे जो है ऑर्थोडॉक्सी का जो है सपोर्ट करता था, उसका नाम था सनातन धर्म सभा। अठारह सौ पंचानवे में इस्टेब्लिश हुई थी, जो कि 1902 में इन दोनों भारत धर्म महामंडल के साथ जो है यूनिफाई कर दी गई थी और उसका हेडक्वार्टर वाराणसी बना था। ठीक है, कहाँ बना था? वाराणसी। तो इसमें दो नाम याद रख लीजिएगा, सनातन धर्म सभा और भारत धर्म महामंडल। फिर आते हैं महिला आर्य समाज। महिला आर्य समाज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और महिला आर्य समाज के संस्थापक जो है पंडिता रमाबाई हैं, अठारह सौ नवासी में बॉम्बे में, जो कि बाद में पूना में शिफ्ट हो कर गए हो गया था, जिसका हेडक्वार्टर। शायद ये क्वेश्चन ये भी आया हुआ है पंडिता रमाबाई का महिला आर्य समाज, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही पुराना क्वेश्चन है, कई जगह पूछा जा चुका है। एक और इनका इंपॉर्टेंट जो है, जो कि शारदा सदन के नाम से जाना जाता है, याद रख लीजिएगा, पंडिता रमाबाई जो है शारदा सदन को भी स्टैब्लिश किया था। अगली बार हो सकता है यही पूछ लिया जाए। ठीक है, फिर चलते हैं यंग बंगाल मूवमेंट के बारे में। यंग बंगाल मूवमेंट जो है हेनरी विवियन डेरोजियो ने स्टार्ट किया था। ये एक मूवमेंट था, ये जो है काफ़ी ज़्यादा वेस्टर्न थॉट से इन्फ्लुएंस थे और भारत के मध्यम वर्गीय मिडिल क्लास को इन्होंने बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया था। सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो है खासकर इनसे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे। लेकिन इसकी प्रॉब्लम क्या थी, हर चीज़ जो है वेस्टर्न कल्चर अपनाना, उसी तरीके से रहना, खाना पीना, सब कुछ जो है टू मच वेस्टर्न जो है मास को यहाँ के अट्रैक्ट ज़्यादा नहीं कर पाए। लेकिन इनका योगदान भारतीय समाज सुधार आंदोलन में काफ़ी ज़्यादा है। तो याद रखिएगा, यंग बंगाल मूवमेंट किसने स्टार्ट किया था? हेनरी विवियन डेरोजियो ने।
एक और आता है क्वेश्चन, मैंने दिया है क्वेश्चन, आप सॉल्व करिएगा, क्वेश्चन का आंसर सॉल्व करने के बाद बताऊंगा, ठीक है। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, लेफ्ट साइड में थ्योरी है, उससे ही रिलेटेड है, आगे पीछे थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट यूज़ कर लिया होगा या किसी में घुमा दिया होगा, तो ध्यान से पढ़ के सॉल्व करिएगा। एक आता है सेवा समिति, इधर एच एन कुंजरू ने इसको इलाहाबाद में इस्टेब्लिश किया था। याद रखिएगा कि हो सकता है पेपर सेटर जो है अभी आपके यूपी के ही हो, ईस्ट यूपी के हो, तो मैं भी पेपर का क्वालिटी देख के लगता है कि कई बार जो है इधर के ही टीचर हैं, तो इसलिए मैंने इसको बता दिया क्योंकि इलाहाबाद में इस्टेब्लिश हुआ था तो उनके लिए ये इम्पॉर्टेंट हो सकता है। ठीक है दोस्तों, अभी हमने जो है reform movement, Hindu reform movement के बारे में बात की है, जितनी भी बात की है इसमें कौन कौन से आ गए एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं कौन कौन से आ गए हैं। इसमें जो है आ गए हैं, मैंने आपको बताया कि राजा राम मोहन, राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज स्थापित किया, तुफल मुहिउद्दीन जो है इनका मोनोथीज्म सपोर्ट करता था, मिरात अखबार, ब्राह्मणिकल मैगजीन और वेदांत सोसाइटी, आत्मीय सभा और सती को प्रोहिबिट किया किसके रूल सत्रह के अंडर अठारह सौ उनतीस में, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के टाइम पे प्रोहिबिशन एक्ट लाया गया था। चलिए ये हो गया। उसके बाद स्वामी विवेकानंद के बारे में आते हैं, न्यू हिंदुइज्म को प्रचार प्रसार किया, नरेंद्र नाथ दत्त उनका बचपन का नाम था और उनके गुरु का नाम रामकृष्ण मिशन था, ठीक है। अठारह सौ तिरानवे में world congress of parliament, world parliament of religion में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। फिर उसके बाद आ जाते हैं हम लोग जो है दयानंद समस्ती सरस्वती, ये रिवाइवलिस्ट मतलब रिएक्शन था और इनके बचपन का नाम मूल शंकर था। इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। कहाँ पे, कहाँ पे आर्य समाज की स्थापना की थी? बॉम्बे में अठारह सौ पचहत्तर में, बाद में लाहौर में शिफ्ट हुआ था, ठीक है। ए, इन इनका जो है बहुत ही फेमस एक जो है सत्यार्थ प्रकाश जो है वर्क था जो कि हिंदी, हिंदी लैंग्वेज में था। आगे डीएवी जो है अठारह सौ छियासी में लाला हंसराज ने स्टैब्लिश किया था और स्वामी श्रद्धानंद ने जो उन्नीस सौ दो में हरिद्वार में गुरुकुल स्थापित किया था। फिर थियोसोफिकल सोसाइटी जो है ब्लावस्की और अल्काट ने न्यूयॉर्क में किया था। फिर से बोल रहा हूँ न्यूयॉर्क, अड्यार नहीं, अड्यार इंडिया में आए थे तो अठारह सौ पचहत्तर में न्यूयॉर्क में किया था। एनी बेसेंट ने इसको फेमस किया था। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना किसने की थी, उसके फाउंडेशन किसने रखा था, तो आएगा तो उसका आंसर एनी बेसेंट अठारह सौ अट्ठानवे में किया था, ठीक है, सेंट्रल हिंदू कॉलेज करके। फिर प्रार्थना समाज आ जाता है जिसका अठारह सौ सड़सठ में आत्माराम पांडुरंगा, ठीक है। परमहंस मंडली आ जाता है तो ददोबा पांडुरंगा ने किया था अठारह सौ उनचास के आसपास। फिर सत्यशोधक समाज आ जाता है, ज्योतिबा फूले आ जाते हैं, ज्योतिबा फूले का गुलामगिरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ईश्वर चंद्र विद्यासागर में दो चीज आ जाता है, विडो रिमैरिज एक्ट, इंदु प्रकाश, ठीक है। उसके बाद आ जाता है बाल शास्त्री जाम्बेकर। बाल शास्त्री जाम्बेकर जो है मराठी जर्नलिज्म के फादर कहे जाते हैं। इनका जो है न्यूज़पेपर था, एक दर्पण था और दिग्दर्शन, दो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दर्पण था एक दिग्दर्शन था, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लीजिएगा। शिवनारायण अग्निहोत्री आ जाते हैं, देव समाज जो लाहौर में अठारह सौ कब बना था, अठारह सौ सत्तासी में। राधा स्वामी सत्संग शिवदयाल साहब, तुलसी राम जिनका नाम था, ठीक है। गोपाल हरि देशमुख आए लोकहितवादी के नाम पे, सतपत्रेन जो है इनका इंपॉर्टेंट है। विष्णु परमहंस शास्त्री के विधवा विवाह उत्तेजक मंडल आ जाता है। बहराम जी मालाबारी जो है, आप लोग सर्च करिएगा कहाँ के थे, ठीक है। एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे, सेवा सदन उन्नीस सौ आठ, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में बात आती है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी कब बनाया था, ये क्वेश्चन आया है, कई बार आया है, कब बनाया था, उन्नीस सौ पाँच में। फिर बहुजन समाज आ जाता है, फिर धर्म सभा आ जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट मैंने बोला है, जब लीक लीक से हट के कुछ भी आता है तो यूपीएससी उसको बहुत ही ज़्यादा फोकस करता है। राधाकांत देव जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद परमहंस मंडली मैंने बता ही दिया जाए, जी जी अगरकर पहले एडिटर थे केसरी और मराठा के, सोशल सर्विस लीग में नारायण मल्हार जोशी आ जाते हैं। All India Trade Union Congress उन्नीस सौ बीस में बनाया था। फिर भारत धर्म महामंडल और जो है सनातन धर्म जो है उन्नीस सौ कब मिले थे, दो में जो है, जिसका हेडक्वार्टर वाराणसी में आया था। फिर महिला आर्य समाज और शारदा सदन के बारे में बात आता है तो पंडिता रमाबाई, यंग बंगाल मूवमेंट में हेनरी विवियन डेरोजियो और सेवा समिति एच एन कुंजरू, ठीक है, इलाहाबाद। दोस्तों इस पे क्वेश्चन करिएगा, ये अभी का पहला लेक्चर है, दूसरा लेक्चर इसी को आगे बढ़ाएंगे मुस्लिम रिफॉर्म मूवमेंट का, जो कि इसके नीचे ही दिया है। उसके बाद हम आपको उसमें पारसी रिफॉर्म मूवमेंट भी पढ़ाएंगे, सिख रिफॉर्म मूवमेंट भी पढ़ाएंगे, लोअर कास्ट मूवमेंट भी पढ़ाएंगे। और साथ ही साथ ही जो मैं एक्ट्स के बारे में बात कर रहा था, सारे एक्ट्स जो है एक जगह लाके आपको बताया जाएगा, ठीक है, आप कंफ्यूजन नहीं रहेगा। उसके कारण जो है विडो मैरिज एक्ट कब आया, नेटिव मैरिज एक्ट कब आया, एज ऑफ कंसेंट कब आया, सती प्रोहिबिशन कब हुआ, उसका रूल क्या था, किस गवर्नर जनरल के टाइम था, किसने ज़्यादा कैंपेन किया, उसको मैं एक जगह कर दिया है, तो वो आपको याद करने में इजी होगा। आप इसको रिवाइज करते रहें, कई बार रिवाइज करिएगा, जितनी बार रिवाइज आप अपने नोट्स बनाए उसको रिवाइज करिएगा। ये पीडीएफ मैं चैप्टर खत्म करने के बाद सेकेंड लेक्चर में मैं ख़त्म कर दूंगा, उसके बाद आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। प्रोवाइड उन्हीं को कराने कराने में मजा आएगी जो कि इसको काफ़ी अच्छे से रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। और तब तक के लिए धन्यवाद।